हालो हालो विवर्स वेलकम टू माई चानेल आज मैं आपको बता होंगी प्राइमरी डिवाइस चेंज एशू और प्रॉब्लम जो होड़ा है एमपॉकेट में वो क्या है पहले तुम्हें बोल दे रहे हूं प्राइमरी डिवाइस क्या होता है आपने पहले जो मोबाइल में फास्ट टाइम जो मोबाइल यूस किया है एमपॉकेट के लिए लोन के अप्लाई के लिए ओई है आपका प्राइमरी डिवाइस ठीक है या painting issue आ रहा है आप दूसरे device में try कर रहे हो ठीक है आपका जो loan है उनके लिए try कर रहे हो M pocket app open कर लिया तो इसका issue resolve आपका कैसे होगा पहले तो जब आप 3-4 device में already M pocket app open कर लेते हो आपको लगता है M pocket app काम नहीं कर रहा है तो दूसरे device में try करते हो तो इसलिए आपको क्या करना पड़ता है जब आप loan के लिए apply करते हो ना तो वहाँ पर आपका सो होता है primary device और model सो होता है कौन सा device में आपने पहले apply किया था या ओई device आप use करना चाते हो या change करना चाहते हो उसके बारे में मैं बताऊंगी जब आप loan के लिए apply करते हो उस time आपका सो होता है change your device या primary device और बहुत सारा device सो होता है क्योंकि आपने बहुत सारी device में Mpocket app open कर लिया था ठीक है तो आपको क्या करना है आपको primary device सिलेक्ट नहीं करना है आप जो mobile यूज कर रहे हो आप change device सिलेक्ट करना उसके बादी आप request देना Mpocket customer care में उस time में एक call आएगा नहीं तो SMS आएगा उस time आपका जो change device है वो already change हो जाएगा कितना time लगता है इस process में 24 घंटा लगता है नहीं तो 24 घंटे के कम लगता है ठीक है तो आपका primary device already change हो जाएगा बट आपको change का request देना परेगा पहले Mpocket में जब आप loan के लिए apply करोगे उस time आपका बहुत सारा device हो होगा तो उस time आपको primary device चूज नहीं करना है आपको चूज करना है change your device तो request चला जाएगा automatically Mpocket में और आपका device already change हो जाएगा तो आप सोच रहे हो आपका SIM नहीं आया भी उसका भी request आपको same process में देना होगा आपका new SIM आप apply करना चाते हो new number add करना चाते हो तो ऐसा ही same process है आप change जो भी करो आपका email id चेंज करो या change device करो तो आपको पहले request देना परेगा Mpocket में उस टाइब 24 घंटा लगेगा आपका device already change हो जाएगा number भी change हो जाएगा और एक call आएगा verification के लिए easily change हो जाएगा उसके बाद आप loan apply easily कर सकते हो तो यह कोई दिक्खत की बाद नहीं है बट आपको primary device select नहीं करना है change device select करना है उस टाइम आपका automatically change हो जाएगा आप loan के लिए apply कर सकते हो ठीक है मिलता है next वीडियो में bye कोई भी issue आए तो आप मुझे contact कर सकते हो और telegram join कीजिए bye